दोस्तो आज की इस वीडियो में यूटूब के एक न्यू अपडेट के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ और दोस्तो यह जो अपडेट है ना हर एक यूटूबर्स के लिए जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो फ्रेंस टाइम व्येस्ट ना करते हुए चलिए बढ़ते हैं यूटूब के नए अपडेट के तरफ तो कहां पे और क्या अपडेट किया गया है तो फ्रेंस यहाँ पे सबसे पहले मैं YT Studio अप्लिकेशन ओपन कल लेता हूँ और दोस्टों जो यह अपडेट है न आपके comment box को लेकरके यानि comment section को लेकरके किया गया है तो फ्रेंस यहाँ पर मैं content वाले option पे आजाता हूँ यानि वीडियो वाले option पे आजाता हूँ तो friends जैसे मैं वीडियो वाली option पे आऊंगा तो यहाँ पे इस तरीके से मेरी वीडियो देखने को मिलेगी और दोस्तों जो update किया गया है कहां किया गया है ध्यान से देखिए तो आप अपनी किसी भी वीडियो में जाकर इस update को check कर सकते हैं तो मैं ऊपर की मेरी एक वीडियो है मैं इसको ऊपर वाली वीडियो में जाकर check करता हैं तो यहाँ पे क्लिक कर लिया हूँ तो इस तरीके से option देखने हो को मिलना है फिर मैं edit pencil यूप्सन पे option पे klik कर लेता हूँ Edit pencil वाले option पे click करने बाद friends आपको नीचे आना है सबसे नीचे जो सबसे नीचे का more option है जहाँ पे आप tag लगाते हैं अपने YouTube के वीडियो में आप लिखा tag category comments तो आपको इस पे click कर देना है इस पे click करने बाद friends यहाँ पे आपको अपने YouTube वीडियो के tags देखनों को मिलेंगे उसके बाद नीचे आना है नीचे आने बाद friends यहाँ पर देखिए comments visibility लिखा हुआ ना allow all comments तो इसी में जो है अपडेट किया गया है मैं इस पे click कर देता हूँ इस पे click करने बाद friends यहाँ पर देखिए उपर में एक ticker करका हुआ allow all comments उसके नीचे भी कई सारे option है hold, potentially, inappropriate comments for review, increased strictness तो यहाँ पर फ्रें friends एक तरीके से हिंदी में क्या मतलब होता है पहले मैं आपको बता दूँ फिर इसका मतलब भी आपको समझा देता हूँ अर्थ क्या होगा, तो friends increase मतलब होता है बढ़ना या बढ़ाना, और strictness मतलब होता है सक्ती यानि कठोरता, यानि friends आपको पता होगा कि आपकी YouTube वीडि किया गया है, यानि friends increase strictness इसका मतलब दोस्तों यह होता है कि आप अपने YouTube वीडियो में सक्ती को बढ़ाना चाहते हैं या नहीं, जैसे friends strictness का मतलब होता है सक्ती कठोरता, जैसे friends inappropriate जो गंदे कमेंट्स होते हैं, जो अभदर कमेंट्स होते हैं, जो एक तरीके से अनपयूग तो कमेंट्स होते हैं, वो कमेंट्स अगर आपके वीडियो में आते हैं, तो friends क्या होता हो, वो सभी लोगों को देखने को मिलते हैं, लेकि friends अगर आप इस पे okay कर देंगे ना, और इसको save कर देंगे, तो आपके वीडियो में जितने भी bads कमेंट्स होंगे, inappropriate comments कमेंट्स आ आके रखेगा, कि आपके वीडियो में कौन क्या comments कर रहा है, उसको जैसे ही doubt होगा ना, कि आपके वीडियो में गलत comments आया, कोई भी inappropriate का comments किया है, तो वो उसको तुरंत ही hold कर देगा, यानि health for review में डाल देगा, और जब आप उस comments को पढ़के उसको approve करेंगे, तभी वो comments द ज्यादा आप सकती बरतना चाहते हैं, कि नहीं कठोरता दिखाना चाहते हैं, कि नहीं, और दोस्तों यह जो update है ना, आप अपने हर वीडियो में इस settings को on कर सकते हैं, इसके लावा friends अगर आप चाहें, तो आपने YouTube चैनल को desktop site को open करेंगे, settings वाले option पर जाएंगे, वहाँ आप ए settings वाले option पर जाने के बाद, community वाले option पर जाएंगे, उसके बाद आपको default का एक settings देखने को मिलेगा, उस पर जाने के बाद, friends इस features को on कर देंगे, तब भी आपके वीडियो में, सारे वीडियो में यह चीज ओन हो जाएगा, मतलब कि आपके वीडियो में जो भी इन comments आते थे, गंडे comments आते थे, अब YouTube उसको block कर देगा, अगर आप इस features को on करके रखते हैं, तो वीडियो अच्छे लिगित वीडियो को like करना, share करना, चैनले पहली बार है, चैनले subscribe करना, मत भूलना, फिर मिलता friends, next video में thanks for watching.